अब बात करेंगे उत्तर प्रदेश के थाना चेतर की जहां डॉक्टर की लापरवाही से एक नौजात मासूम की जान चली गई यह खबर है मेरट के थाना परतापूर चेतर की जहां मेंटर निटी हॉस्पिटल में डॉक्टर की बड़ी लापरवाही सामने आई है अस्पताल के लापरवाही के चलते एक नौजाज शिशू की मौत हो गई दरसल मेरट के थाना परतापुर छेतर में में निटी होस्पिटल में देराट डॉक्टर की लापरवाही से एक बच्चे की मौत हो गई परिजनों का आरोप है कि देराट बच्चे को जब तकलीफ हुई तो उन्होंने नर्स से डॉक्टर को बुलाने के लिए कहा लेकिन नर्स ने डॉक्टर को बुलाने की जानकारी नहीं दी डॉक्टर ने शिशू को देखने से इंकार कर दिया आपको बता दे कि परिजनों की काफी गुहार के बाद डॉक्टर मौके पर पहुँचे लेकिन शिशू को देखने से इंकार कर दिया बता जा रहा है कि सुबह आकर बक्से की जाच की गई जिसमें बच्चा मृत मिला बता जा रहा है कि सही उपचारना मिलने की वज़े से देर रात शिशू की मौत हो गई जैसे ही परिजनों को पता चला की बच्चे की मौत हो गई है तो परिजनों का गुस्सा साथ में आसवान पर चढ़ गया और हॉस्पिटल के सामने धरना प्रदर्शन शुरू कर दिया परिजनों ने 112 नंबर पर फोन करके पुलिस को सूचना दी और हॉस्पिटल के डॉक्टरों के खिलाफ सक्त सक्त कारवाई की मांग की है संडे में डिलीवरी हुई थी बच्चा ठीक था थी इन दिन से तो जी सर कहना में कल रात बारे बज़े दिक्कत होई बच्चे को कि मैंड़ नर्स से बताया को बच्चों को शुबर देखा देखा थिए बच्चों को में अंसे बात हुई आमने सामने बात करवाई में नर्स की बी और मैंडम की बात करवाई है प्रवाई करेंगे यह जो पर वाई किसी और बीनी होनी चाहिए बस आज हमारा है किसी और कि साथ भी है प्रवाई चाहते हैं वह बिल मंगा मैं दो आना बिल कुछ भी निकासर अमने तो कुछ वो नितल लेकिन राज इतनी बड़ी लापरवाई कर दी जब दिक्कत हो रही है यह मैं पतते जबी के दिक्कत है बहुत बड़ी लापरवाई